हेलो स्कूडिंट्स मैं अंकित आपका मेंटर और फ्रिंड आपका स्वागत करता हूं एक और फ्रेश और कमाल अकाउंटिंग वीडियो में आपके फेवरिट चैनल दा स्टूडियस में लेट्स गेट स्टाटेट हेलो स्टूडिंट्स वेलकम तो यूर फेवरिट चैनल दा स्टूडियस आपके वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा पके कमेंट्स बहुत अच्छे थे उसके लिए थैंक्स लेकिन एक साथ-साथ मझे और चीज पता चली कि वीडियो थोड़ा लंबा हो गया था जी हाँ, interest on capital की मैंने सारी की सारी चीज़े एक साथ एक वीडियो में बना दी जो around 28 minutes की हो गई और आप लोगों में से बहुत से लोगों ने कहा की सर ये बहुत लंबी हो गई मैंने का भई कोई बात नहीं, parts में देख लो, की request पर मैं बनाऊंगा interest on drawing के दो part में वीडियो यानि की आज है part 4 A और कल बनाएंगे part 4 B So, आज हम लोग बात करेंगे interest on drawings निकालने की, interest on drawings, normal case और special case, दो तरीके से निकलता है, सबसे पहले drawings क्या है, चलिए समझ लेते हैं Drawings है, the amount which is withdrawn by the proprietor for its personal use, जो भी proprietor अपनी personal use के लिए चीज़ें withdraw करता है, cash withdraw करता है, that is known as drawings Drawings goods की भी हो सकती है, cash की भी हो सकती है, जो अब drawings होती है, तो एक तरह का ये firm के लिए, आप कह सकते हो, income earn करने का एक source है, क्योंकि because अगर आप firm से कोई चीज़ ले रहे हो, जैसे आप interest on capital firm को देते हो, तो आप भी सोस्ते हो ना कि firm हमें कुछ उसके बदले में दे, interest देता ह ना firm उसे, तो इसी तरह से जब आप drawing लेते हो, drawing एक तरह से आपका personal amount नहीं है, drawing firm का amount है, जो आप ले ली है firm से, as a partner में बात कर रहा हूँ अगर, तो आपको उसके लिए interest देना है, तो उसका treatment क्या होता है, समय लिए, interest on drawings जो है, ये आपका credit side पे show होती है, profit and loss appropriation account में, क्यो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इसको कैल करने के लिए दो cases हैं, एक तो normal case है और special cases आते हैं, अभी हम लोग पहले बात करते हैं, normal case की, normal case में देखिए क्या होता है, interest on drawing is always calculated in the normal case for six months, मान लीजे कि normally दिया हुआ है, कि अगर मोहनलाल invests rupees 50,000 in a business and withdrew 10,000 in the year as a drawing for personal expenses and the interest on drawings is to be charged at the rate of 10% per annum, so when the interest of drawings have to be charged on 10% per annum, so it would be 10,000 into 10 upon 100 into 6 upon 12, मैं इसमें आपको board की pick भी attach करके बता दूँगा, कि formula क्या होते हैं, जिससे आप note down करे हैं, उसे pen down करके रखिएगा, I hope आप ये चीज़ें note कर रहे हैं, क्योंकि आपके लिए बहुत important है ये चीज़ें, अब इ देख लिए इसका, IOD, IOD मतलब interest on drawings is equals to total drawing into rate upon 100 into 6 upon 12, normal cases में drawing हमेशा 6 upon 12 निकलती है, और जो interest होता है, वो हमेशा per annum के case में दिया होता है, अब देखिए rate of interest अगर per annum के case में नहीं दिया, कभी कबार क्या होता है, एक instant आ जाता है, कि जब per annum के case में ना देकर, वो बोल देत है 10%, interest on drawings has to be charged at 10%, अब देखिए, per annum नहीं दिया, किवल percent दे दिया, यह बड़ी logical चीज बता रहा हूँ, एक बड़ी hidden चीज है, जो बहुत special cases में आती है, एक दो questions हैं आपके इस तरह के book में, तो आप लोग याद रखिए, जल्दी कोई आपको बताएगा नहीं इसे, कि मा तब पूरे साल की drawing calculate होती है, याद रखिएगा, फिर से समझ लीजे, normal case में अगर आपको per annum rate दिया हुआ है, जैसे 10% per annum, तब तो वो six month के calculate होगी, जो हमारा formula था, अगर मान लीजे, वो per annum ना देकर, केवल दे दिया है 10%, मतलब उसके आगे 10% के आगे P.A लिखा होता है per annum उसका full form होता है, तो अगर P.A नहीं लगा, केवल 10% लिखा हुआ है, तो वो होता है full year के लिए, यानि उसके लिए interest on drawing निकालने का formula हो जाएगा, IOD is equals to total drawings into rate upon 100, उसमें 12 months पूरा होता है, तो 1 year के लिए, simple 12 upon 12, 1 हो जाता है, तो उसमें केवल यही formula लगता है, कि total drawings into rate upon 100, I hope यहां तक वीडियो समझ में आया, वीडियो अच्छा लगता है, लाइक करिए, कमेंट जरूर करिए, और भर भर के अपना प्यार भेजिए, because आपका जो motivation है, likes है, वो बहुत अच्छा लगता है, और महनत करने के लिए हमें encourage करता है, बिल्कुल, चलिए आगे बढ़ते ह है special case की तरफ, special case में सबसे ज़्यादा page क्या होता है, बाकी तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप उसे calculate कर लोगे, मुझे मालूम है, लेकिन special case में क्या होता है, जैसे मैंने बता है, वहाँ पर आपको normal case में one time drawing दे दी 10,000, 15,000, 20,000, लेकिन special case, लोग बात करेंगे special case म और special case में time period calculate करना बड़ा मज़ेदार चीज होता और बहुत important चीज होता है, तो time period कैसे calculate होता है, समल लीजे special case में, special case में time period calculate करने का formula देख लीजे, बहुत important है, इसको अगर आप याद कर लेंगे, तो lifelong interest on drawing निकालने में कभी दिक्कत आनी ही नहीं है, इसका formula होता है, time left after the first drawing, जैसे माल लीजे, कोई भी drawing हो रही है, तो पहली drawing जब भी हो रही होगी, उसके बाद कितना period बचा है, चोगी अब जब भी होगा, तो regular interval के बाद ही होगा, एक case होता है, irregular interval का, वो हम आपको कल बताएंगे, कल वाली वीडियो में, irregular interval का बाद में बताएंगे, यहाँ पर drawings आपकी regularly एक interval पे हो रही है, period पे हो रही है, जैसे month हो गया, quarter हो गया, yearly हो गया, six monthly हो गया, तो इस तरह से, तो यहाँ पर time left after the first drawing, plus time left after the last drawings, पहली drawing के बाद कितना समय बचा है, अनलब year end में, last drawing के बाद कितना समय बचा है, दोनों को plus कर देंगे और two से divide कर देंगे, जब ह important चीज़ है, इसको याद कर लीजे, time period आपको मिल जाएगा यहाँ पर, अब time period यहाँ पर आपको मिल गया, आपको time period calculate करना आ गया, अब देखिए time period calculate आपने कर लिया, आप time period calculate करने के बाद इसका formula क्या हो जाता है, IOD is equals to total drawings, देखिए total drawings में क्या हो कह रहा हूं, क्योंकि drawings का amount अगर एक दिया है और regular interval दे रहा है आपको, तो into 12, into 6, into 3, into 4, कुछ ने कुछ करना पड़ेगा, मैं आपको बताता जाऊंगा, into rate upon 100 into time period, जो भी time period हमारा calculate होगा यहाँ पर बेटा, upon 12, यह basic formula है, अगर आप इसको याद कर लेते हैं, तो कभी भी आपको IOD निकालने में लिकत नहीं होगी, चलिए आज हम लोग कुछ cases के बारे में बात करेंगे, इसमें जो आते हैं, interest on drawing calculate करने में, पहला आता है, आज हम लोग बात करेंगे, month wise, आज हम लोग इस पे finish करेंगे, और कल हम लोग बात करेंगे, जो आपका quarterly होता है, और उसके बाद irregular drawings, क्योंकि half yearly important नहीं होता, तो हम लोग उस पे नहीं जाएंगे, पहले आ जाते हैं month wise, देखिए month wise में, अगर first day हो रहा है, first day of every month, first day of every month का मतलब क्या है, यहाँ पर simple समझो, अगर first day की बात करते हैं, तो पहले मान लीजे की हमारी जो year है, वो first January, अगर year की बात करते हैं, तो jan to December है, ठीक पात, first December को निकल दा है last drawing, last drawing तो year की first December को होगी, तो कितना समय बचेगा, one month का, यानि की upon two, इसका मतलब 13 upon two is equals to 6.5, अब यह 6.5 आ गया, 6.5 क्या है आपका first day of every month के case में आपका time period होता है, अब इसका एक example समल लीजे, मान लीजे की Sohan is a partner in a business who withdraws 5000 per month, 5000 per month at the beginning of each month, 5000 per month at the beginning of each month at the rate of 10% per annum, so अब देखी क्या हो जाएगा, total drawing देखो कितनी हो जाएगी, total drawing 5000 into 12, यानि की total 60,000, यह यार रखेगा, तो अब interest on drawings यानि IOD कितनी हो जाएगी, 60,000 into 10 upon 100, rate हमने 10 माना था, into 6.5 upon 12, इसको solve कर देंगे, हमारा पहला answer आजाएगा, हमें interest on drawings इसमें calculation हो जाएगा, calculation आप कर लेंगे, I know, अब इसके बाद हम बात करते हैं second case की, second case में मान लीजे, अब हम second case में middle की बात करते हैं, middle of each month, अगर हम middle of each month निकालते हैं, तो देखी क्या होगा, 15 January, पहली हम लोग जो drawing करेंगे, 15 January को करेंगे, यानि कितने मंत बचे बेटा आपके, simple समझे, 11 and a half months बचे, सारे 11 महीने बचे, प्लस last drawing में कितने महीने बचेंगे बेटा, आप 15 December को करोगे last drawings, यानि कि फिर से 0.5 months बचे, upon 2 कर देंगे, तो यानि कि ये कितना हो गया, 12 upon 2, 6 months, ये simple 6 months वाला formula है, इसमें भी वही होगा, कि आपको क्या करना है, interest on drawing calculate करने के लिए total drawing निकालनी है, जो भी monthly उसकी drawing है, into 12 कर देना है उससे, और फिर वही formula यूज हो जाएगा, अब हम लोग आ जाते हैं, आज के last topic पर, आज का last topic है आपका end of each month, end of each month, अगर हम end of each month करते हैं वेटा, तो end of each month क्या होता है, फिर से समझ लीजे, end of each month में आपको क्या करना है, कि फिर से time period calculate करना है, इसके लिए first drawing आपकी कब होगी, 31st January को, correct, 31st January को जब first drawing होगी, तो 11 month ब 31st December, correct, यानि कोई बंद नहीं बचा 0 upon 2, यानि कि 11 upon 2, यानि कि 5.5 months, I hope ये वाला case clear होगे आपको, तो ये case आपको बताता है, कि 5.5 months, और फिर से drawing, total drawing वैसे ही निकलेगी, आपका drawing per month into 12, उसके बाद rate upon 100 into time period, यानि 5.5 upon 12, आप इसको भी calculate कर लेंगे, अब मैं एक छोटी सी summary आपको दे देता हूँ, जिसे आपको याद रहे, month wise, पहला, first day, हो जाएगा आपका, 6.5 upon 12 time period हो जाएगा, second, middle, middle के case में कितना हो जाएगा बेटा, 6 upon 12 हो जाएगा आपका, और last है आपका, end, end of each month में क्या हो जाएगा, 5.5 upon 12, बाकी तो सब सेम ही रहता है, ये calculation आपके important ह time period calculate करना सीख जाएगे तो life में आपको कभी problem नहीं होगी interest on drawing निकलने में, I hope video में मज़ा आया, video समझ में आया, like करिए, comment करके होसला बढ़ाईए, channel को subscribe करिए, क्योंकि ये आपका channel है और आपकी पढ़ाई के लिए है, और साथी साथ bell icon को इबर दबाईए, जिसे की सारे latest notifications आपको हमारे videos के मिल चकें, अब हम आ जाते हैं अपने last section में हमेशा की तरह कि क्या चीज वीडियो में important है, जो आपके board point of view से, आपके exams में आ सकती है, भले ही CBSC हो या ICSC हो, या ISC, basically ICSC ही आगे चलके 11-12 में ISC बन जाता है, तो ISC में है, क्या चीज़े important है, मैं आपको बता करना आना चाहिए, CBSC में आज कल multiple choice questions आने लगे हैं, तो उसमें एक number के लिए पूछा जा सकता है, time period अलग-अलग, plus आपको ये calculation करना आना चाहिए, ये बहुत important है, सारे formula को pen down करिए, time period निकालना सीखिए, और अच्छे से पढ़िए, क्योंकि आपकी पढ़ाई आपको हमे मस्त्र ये, thank you